हेलो दोस्तो स्वागत है आपका केवी लेक्टिकल मेंटेनेंस चैनल पर दोस्तो आज जो हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं वो एक हमारी सोडियम बेपर लेंप से रिलेटेड वीडियो है दोस्तों क्या है एक हमारी जो sodium vapor lamp है वो जल नहीं रही है तो आज हमें उसी को maintenance करना है कि ये क्यों नहीं जल रही है तो आज हम उसको check करेंगे और देखेंगे उसमें क्या problem है तो इसी के भी आरे में हम आपको सब कुछ जानकारी बताएंगे कि जो sodium vapor lamp होती है उसको कैसे maintenance किया जाता है और जो अगर उसमें जो equipment लगे होते हैं उनको कैसे check किया जाता है कि कोई equipment खराब है या सही है क्योंकि अगर कोई equipment उसमें खराब हो जाता है तो हमाले sodium vapor lamp है बहुत जलती नहीं है तो हमें lizop unosquiten करना हुता है कि कोहीं को मेंट जो हे बूह हमारा खराब तो नहीं हो गया है और सप्लाई है वहमारी बहां तक पहुंच रही ए नहीं है तो सब shine यह mommy सब से पहले देखनी होती हैं और उसके बाद मैं उसको चैक करना पड़ता है उसके रिट को करना पड़ता है कि कोई कुमेंट खराब है या नहीं तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल के भी एलेक्टिकल मेंटेनेंस को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को भी प्रेस्ट करें उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए को देखें दोस्तों हम आगये हैं जहाँ पर हमारे जो इस्टीड लाइट है स्वाइब लेंब लगी होई है वह जलने रही है तो यह जो हमारी है वो sodium weper lamp के लिए supply या रही है ये पोल की शाहता से यह बायर लगे हुए है तो क्या है यहां पर हम पहले क्या करेंगे test lamp को लगा के देखेंगे कि जो हमारी supply है वो यहां तक आय रहे हैं नहीं देखें जब हमनेичес aspirant को लगा के देखा तो यह supply सप्प्लाई जो है वो हमारी यहां तक आ रहा है औरगेंग मैघ कणि कर लिये तो अब हम तो जब हमने इसको सही से देखा तो यह जो हमारा कैपिस्टर लगा हुआ है यह हमारा कैपिस्टर खराब है यह हमारा कैपिस्टर डेमेज हो चुका है तो हम क्या करेंगे जो कैपिस्टर है उसको निकाल देंगे जो कैफिस्टर होता है वो हमारा पावर फेक्टर के लिए होता है तो क्या जो कैफिस्टर को भी हम निखाल देंगे तब भी हमारी जो लाइट है वो चालू हो सकती है तो हम इसको निकाल देंगे और फिर जैसे हमारे कनेक्शन थे हम सेम बैसी कनेक्शन करके और जो इसको दो रहने तो क्या है जो लुज कनेक्शन कि बज़़े से स्पार्किंग होगी और इसके बज़़े से हमारे इकडरब्ट धैसे उसकते हैं और कोई भी कुपिमेंट महारा खराब ही वी हो सकता है तो इसलिए हमेंजे निम fellows को क्यों फज्काइट को के रह एक अब हमने इसको अच्छे टाइट कर लिया है अब हम इसको दोबार सब्लाई देके देखेंगे कि हमारी इसमें कोई फॉल्ट है तो अब क्या करेंगे हम इसको अच्छे चेक करेंगे कि इसमें जो equipment लगे हैं उनमेंसे कोई equipment खराब तो नहीं है देखिए जो bulb है वो हमारा अविलकुल सही है नाय बल्ब लगा हुआ है और यह हमारी जो है वो blast है चोक है तो क्या है चोक जब खराब होती है तो हमारी सोट हो जाती है इसमेंसे जो insulation है जो बायर है वो अलग दिखने लगता है काली पड़ जाती है और यह हमारा resistance लगी हुई है देखिए यह जो resistance है यह हमारी खराब हो गई है हीट होक के इसमें कालापन भी आ गया यह सॉट हो गई है हमारी अभी क्या करना पड़ेगा जो इगनेटर है हमारा अभी हमें उसको रिफलेस करना पड़ेगा और जो इगनेटर है वो हमारे पास दूसरा तरहां गयों करेंगी इसमें हमारे तीन बायर होते हैं लाल पीला और काला इसके कनेक्शन भी हम बताएंगे जो इस हना करता है उसमें हम मेन को जो नूरा हमारा वह मेन नूर्टर देद है और जो hesitate बचता है उसको किया करते है जो हमारी चौक है उसमें जो connector पर नाम लखे होता है नम्म लह commitments है कि कौन सा connections रहे तो जो 220 नम्मर क्णेक्टर होता है 220 पर कर दो सप्दार tayा है उस कनेक्शन हैं वो हमेशा बिलोकुल टाइट करें बिलोकुल भी लूज ना रहने दें लूज रहने से क्या होता है जो हमारे स्पार्किंग होगी और हमारा कुछ भी कुपिमेंट जल जाएगा खाब हो जाएगा स्पार्क की वज़े से तो लूज बिलोकुल ना रहने दें तो तो हमने क्या किया जो हमारी में कॉंटेक्ट कनेक्टर से सप्लाई आ रही थी और जो चोक में हमें में सप्लाई देनी होती है तो हमने चोक में और एगनेटर को चोक में कनेक्ट कर दिया है वहां से तो सोट करके तो हमारी एगनेटर को भी सप्लाई मिल जाएगी और हमारी च और इसमें देखिए जो हमारे चोक है इसमें जो कनेक्टर के नाम लिखी हुए है नमन लिखी हुए है तो यह जो हमारा कनेक्टर है वो 220 सप्लाई लिखी हुई है जहां पर उस कनेक्टर में हमें कनेक्ट कर देना है तो यह जो कनेक्टर है अब हम पीले वाले वायर को 220 सप्ल पड़ते है 240 connector में जो मेन ही साता है आई फेस को दे दें और फिर इसके बाद जो मुझम कोनेक्टर होता है वो हमारा 220 number connector होता है मेरे क्या करना होता है जो हमरा ऑई कर पीुला वाला बायर Soul को quella प्रता है और तीसरा हमारा connector होता है वो common connector होता है इस point से हमें जो हमारा holder लगा हो होता है उसमें हमें face देना पड़ता है और जो holder में हमारा दूसरा बायर होता है neutral और जो हमारा ignitor का दूसरा बायर होता है neutral उसको दोनों को neutral देना पड़ता है काले बाले बायर ignitor का और जो हमारा holder से आ रहा है एक neutral बहां देना पड़ता है तो हम इसको अच्छे से connect कर लेंगे, दोनों को neutral मिल जाएगा, ignator को भी और हमारे holder को भी, तो ये हमारी जो wiring है, इसकी complete हो जाती है, और इसके बाद हम दुबारा चालू करके देखेंगे, कि अब हमारी जो light है, वो start होती है या नहीं होती है, सब को connection को अच्छे से tight कर लेंग हम बहाँ पर उसको set कर देंगे, और इसके बाद हम आप supply को on करके देखेंगे, कि वो start होती है या नहीं, इस light का हमारा जो सुच है वो नीचे लगा हुआ है, तो अब हम बहाँ से इसको on करके देखते हैं, कि हमारी light चालू होती है नहीं, तो देखें दोस्तों, जब हमने इसको चालू करके देखा, तो यह हमारी light है, वो चालू हो गई है, क्योंकि इसमें जो हमारे fault थे, वह ही थे, जो हमारा एगिनेटर है, और जो हमारा capacitor है, वो दोनों इसमें खराब हो चुके थे, अगर यह दोनों भी खराब ना होते, तो हमारा क्या है, जो कभी चोक सोट ह हो जाती है, तो हमें इसको test lane से चोक कूछ चेक करना चाहिए था, उसके बाद हम चैक करते हैं कि जो चोक है हमारी वो supply निकाल रही है, नहीं निकाल रही है, इसके बाद पता चलता है, कि हमारे चोक सही है, ए खराब उसके बाद हम उसको connect करते हैं, तो यह हमारा कोई भी light और यह को उसको उसको बन्द कर लेंगे क्योंकि नहीं तो इसमें पानीं आ जाए तो यह कबर और इसमें बाल को बैठा के जैचे और इसमें जो चारो साइड है वो लोक लगे हूए ते देखिए यह जो है इसको है keto कबर होता है जिससे वो उसमें फिक्स हो जाता है इसके बाद वो निकलता नहीं है दोस्तों यह बहुत ही आसान होता है बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता है बस क्या है जो इसके कनेक्शन है हम इसको एक दुबार देख लें और अपने दिमाग में बिठा लें इसके बाद हम इस